नमस्कार साथियों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel dear guruji पर। दोस्तों, ऐसा कि आप सभी को पता है कि बीएड यानी कि बैचलर ऑफ एजुकेशन, इसकी जो तैयारी है मैं आप सभी को पिछले छः सात महीनों से करवाता हुआ आ रहा हूँ। आप सभी ने बहुत ज़्यादा साथ दिया। नौ तारीख को आप सभी का एग्ज़ाम हुआ, नौ अगस्त को, स्पेशली यूपी बीएड वालों का, और सबने यहाँ पर काफ़ी सारे मतलब एक लार्जर नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स का जो एग्ज़ाम है काफ़ी अच्छा गया और काफ़ी अच्छे से आप सभी का जो एग्ज़ाम है वो हो चुका है। अब आपके सामने ये सारे क्वेश्चंस बन करके आ रहे हैं, तो आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। आज की इस वीडियो में ये सारे डाउट जो है आपके मैं यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ और जितनी भी अपडेट होगी आपको सही अपडेट में आपको पिछले जितने भी मैंने आपको अपडेट दी, चाहे एग्ज़ाम डेट की अपडेट हो गई या किसी भी चीज़ की अपडेट हो गई, मैं आपको हमेशा जब कुछ आ, कहीं से न्यूज़ मिलती है, कहीं अच्छे सूत्रों से आपसे जानकारी मिलती है तो मैं आपको यहाँ पर देता रहता हूँ। तो यही मैं आप सभी को यहाँ पर बताऊँगा। और आप लोगों ने बहुत ज़्यादा मेरा साथ दिया है छः महीनों से, लेकिन अभी आप लोग बिल्कुल साथ नहीं दे रहे हो। तो आप लोगों से एक थोड़ी सी ये कंप्लेन है कि भाई आप लोग थोड़ा सपोर्ट करो, साथ दो, क्योंकि अभी जो है बीएड का एंट्रेंस एग्ज़ाम हो चुका है और आप सभी में से काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको बीएड करना है। भाई करना है तभी तो आप सभी ने फॉर्म भरा था। और इसके लिए मैंने आप सभी को बताया था कि जो टी टी है, सी टी टी है, यूपी TET है, इसकी तैयारी आप सभी को अभी से शुरू कर देनी है। बट आप में से काफ़ी सारे लोग हैं जो वीडियोस को देखते नहीं हैं, वीडियोस पे आकर के बस यार दस मिनट पंद्रह मिनट का मैं आपके लिए एक वीडियो बनाता हूँ, आप देखते रहो। आप लोग वीडियो को छोटा सा दिन भर में आप सभी से पंद्रह मिनट ही तो मैं, मैं, मैं माँगता हूँ आप सभी से कि आप लोग पंद्रह मिनट मेरी क्लास लो और आपका जो तैयारी है चलता रहेगा, आपकी जो पढ़ाई है वो बीच में छूटेगी नहीं। मैं आप सभी को बस इतना चाहता हूँ कि आप, आप लोग की जो पढ़ाई है वो छूटे ना, तो आप लोग बस क्लासेस को जो है लेते रहो। तो यहाँ पर पहले तो इसी बारे में बात कर लेते हैं। काफ़ी लोग कन्फ्यूज हैं, TET, C TET, UP TET basically कब वैकेंसी आती है, कब फॉर्म आता है, क्या फ़ायदे होते हैं इसको करने के, क्या क्या चीज़ें होती है, कौन भर सकता है कौन नहीं भर सकता है, बीटीसी वाले भर सकते हैं, डीएलएड वाले भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं, बीएड वाले भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं, भरेंगे तो क्या फ़ायदा मिलेगा और इसकी वैलिडिटी क्या होती है, सब कुछ पूरी डिटेल यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। तो TET हो गया, CTET हो गया, यूपी TET हो गया। तो TET बेसिकली जो होता है, ये जब CTET की बात करते हैं तो ये आपका शिक्षक पात्रता परीक्षा है, शिक्षक भर्ती परीक्षा मान सकते हो, शिक्षक पात्रता परीक्षा होता है, यानी कि आप शिक्षक बनने के पात्र हैं या नहीं है, इसके लिए एग्जामिनेशन होता है। और इसकी जो वैलिडिटी होती है वो सेवन ईयर होती है। अब आप लोग कहोगे ये वैलिडिटी यहाँ पर क्यों दी गई है भाई, सेवन ईयर का मतलब क्या हो गया, इसकी वैलिडिटी क्यों दी गई है, चाहे आप चाहे CTET करते हो चाहे यूपी TET करते हो, वैलिडिटी आपकी जो है सात साल की होती है। यानी कि अगर आपने एक बार इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लिया तो सात साल तक जैसे भी कोई सहायक सहायक अध्यापक भर्ती की परीक्षा आती है तो आप लोग उस वैकेंसी को आराम से भर सकते हो। और उस वैकेंसी को भरने के बाद अगर कोई टीचर की वैकेंसी निकली हुई है तो आप लोग को टीचर की जो नौकरी है वो मिल जाएगी। यानी कि अगर आप अगर टीचर की वैकेंसी आती है गवर्नमेंट टीचर किसके लिए भाई, एक से लेकर पाँच तक के लिए, छः से लेकर के नौ तक के लिए, छः से लेकर दस तक के लिए अगर वैकेंसी आती है, सॉरी छः से लेकर आठ तक के लिए अगर वैकेंसी आती है, यानी कि प्राइमरी और अपर प्राइमरी के लिए अगर आपकी वैकेंसी आती है टीचर की, तो आपके लिए TET की, CTET की आपके पास क्वालिफिकेशन या सर्टिफिकेट जो है होना चाहिए। CTET जो होता है आपका सेंट्रल लेवल पर जो आपके स्टूडेंट होते हैं, जो सेंट्रल लेवल पर जॉब करना चाहते हैं, जैसे केवीएस हो गया, केवीएस में अगर आपको नौकरी चाहिए तो आपके पास CTET होना चाहिए। और यूपी TET की अगर हम बात करते हैं तो ये आपका जो होता है आपके यूपी स्टेट लेवल पे होता है, ऐसे यूपी TET होता है, ऐसे एमपी TET होता है, ऐसे राजस्थान में रीट होता है। ये अगर आप लोग अपने स्टेट में जॉब करना चाहते हैं तो आपके लिए ये चीज़ आपके पास होना चाहिए। फिर उसकी जो वैकेंसी आएगी आप लोग वहाँ पर भर के आप लोग क्वालिफाई कर सकते हो। आपको मैंने वैलिडिटी बता दी भाई कब तक ये वैलिड रहती है। अब सेकंड चीज़ ये समझो कि किसको तैयारी करनी चाहिए। तो मैं आप सभी को ये बता रहा हूँ कि अगर आप लोग प्लान कर रहे हैं, जैसे आपने बीएड का जो है एग्ज़ाम दे दिया है, बीएड का एग्ज़ाम दे दिया है, आप लोग को प्लान कर रहे हैं कि आप लोग को चाहे प्राइवेट मिले चाहे आपको गवर्नमेंट सीट मिले, आपको जो है बीएड करना करना है, तो आप लोग तैयारी जो है अभी से शुरू कर दो। तैयारी जो है आप लोग बिल्कुल अभी से ही शुरू कर दो, क्योंकि आ, मैं आपको अभी बिल्कुल बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ कि पिछले साल क्या आया हुआ था, किस तरह का पैटर्न होता है, क्या सिलेबस होता है, ये सब चीज़ें मैं आपको यहाँ पर लगातार बताते हुए चल रहा हूँ। तैयारी अभी शुरू कर दो। लेकिन अभी यहाँ पर सवाल आता है कि आप बीएड फर्स्ट ईयर वाले भर सकते हैं क्या, बी जो आपके बीटीसी में फर्स्ट ईयर वाले हैं वो भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि जब भी ये वैकेंसी आती है, जैसे अभी आपका ये पहली अभी वैकेंसी ये सितंबर में भी आएगी, हर साल सितंबर तक इसकी वैकेंसी जो आती है, दिसंबर तक आपका जो इसका एग्जाम है हो जाता है। पिछली बार थोड़ा दंगा वंगा हो गया था तो एग्जाम जो इसका जनवरी में हुआ था, आप सभी को इसके बारे में पता होगा ही। तो सितंबर तक इसकी जो वैकेंसी आती है और दिसंबर जनवरी में इसका फॉर्म होता है, वैकेंसी इसका दिसंबर में और जनवरी में जो इसका एग्जाम हो जाता है। तो अगर अभी इस साल की हम बात करते हैं, जैसे 2020 वाले में जो हैं, तो जो 2020 वाले में वो फॉर्म भरेंगे तो फॉर्म वो भर सकते हैं, ये बात अलग है, उनके लिए वैलिड नहीं होगा। बट मैं आप सभी से क्यों कह रहा हूँ बार बार ये क्यों पिंच करता हूँ कि अभी से आप लोग फॉर्म भरो, क्योंकि आप सभी को पता है कि जब नेक्स्ट ईयर जब वैकेंसी आएगी, जब इसका वैकेंसी आएगी, तब आप लोग फुल प्रिपेयर हो चुके होंगे, तब आप लोग बिल्कुल प्रिपेयर हो चुके होंगे। और उस बार जब आप लोग पेपर, क्योंकि अगर आप लोग इस बार फॉर्म भर दोगे, फॉर्म भरने के बाद आप लोग एग्जाम देने जाओगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा किस तरह का पेपर आता है, कैसे क्या होता है। क्योंकि भाई जितने भी लोग TET का फॉर्म, TET की वैकेंसी आती है, TET का फॉर्म भरते हैं, वो लोग एक बार नहीं भरते हैं, कम से कम चार से पाँच बार देते हैं, जिससे उनका जो नंबर है अच्छा आ सके। और अभी जो न्यू पॉलिसी आई है उसके अकॉर्डिंग यही है कि आपको भैया अच्छे नंबर लाने होंगे, क्योंकि जब सुपर TET की वैकेंसी आएगी तो वहाँ पर जो है आपका पच्चीस परसेंट नंबर आपका जुड़ेगा। तो ये इसलिए मैं आप सभी से अभी से कह रहा हूँ कि अभी से तैयारी करते रहो। और अभी जब सितंबर में फॉर्म आएगा तो आप लोग भर दीजिएगा। भरते वक्त सिंपल सा आपसे एक ऑप्शन पूछेगा कि आप लोग अपीयरिंग में हैं, यानी कि आप लोग फर्स्ट ईयर में हैं कि नहीं हैं, तो आपको सिंपल सा लिख देना हाँ मैं हूँ फर्स्ट ईयर में, या मैं मैं फर्स्ट ईयर डिग्री पा चुका हूँ, भले ही नहीं पाया हूँ बात अलग है, बट आप लोग को भर देना है। और आराम से जब दिसंबर में जनवरी में होगा तो आपको एग्ज़ाम दे करके आना है, क्योंकि अगर आप लोग एग्ज़ाम देने जाओगे तभी आपको एक आइडिया लग पाएगा। तो इसीलिए मैं आप सभी से कह रहा हूँ कि जो लोग अभी ये सोच के बैठे हैं कि अगले साल से तैयारी शुरू करूँगा, तो आप लोग अगले साल का ही वेट करते रहो। अब मैं आपसे एक चीज़ ये भी क्यों कह रहा हूँ कि यूपी TET की तैयारी क्यों ज़रूरी है, CTET की तैयारी क्यों ज़रूरी है, क्योंकि इसके बाद जब आपका सहायक अध्यापक भर्ती का फॉर्म आता है, सहायक अध्यापक भर्ती की जो परीक्षा आती है, तो वहाँ पर भी सेम सिलेबस होता है, सेम आपका वही सब हिंदी आता है, थोड़ा बहुत वही आपका ईवीएस आता है, वही सब आपका आता है, पी, आपका पेडागॉजी वही सब आता है, सेम आपका पूरा सिलेबस रहता है। समझ में आ रहा है ना? तो अगर आप लोग अभी से प्रिपेयर करना शुरू कर दोगे तो जब वैकेंसी आएगी तो आप लोग को कम्पीट करने वाला वहाँ पे कोई नहीं रहेगा। तो आपको ये जो हर बार वैकेंसी फंस जाती है ना, आप लोग सोचते हो यार काश मेरा दो नंबर ज़्यादा होता, काश मेरा एक नंबर ज़्यादा होता, इसलिए आपको रोना नहीं पड़ेगा। अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं, इन फ्यूचर आपको एक टीचर बनना है, एक शिक्षक बनना है, तो आपको अभी से जो है तैयारी करनी पड़ेगी। और आप सभी लोग को पता है कि शिक्षक बनने जा रहे हो तो अपने स्टूडेंट को हमेशा यही बताओगे कि अपनी तैयारी पूरी रखें, आगे क्या होगा उसकी बात अलग है, बट अपनी तैयारी जो है आप लोग पूरी रखें। तो इसके लिए बार बार पूछ रहे थे सारे लोग, तो I hope अभी जो आपके डाउट होंगे TET CTET वाले क्लियर हो गए होंगे। अभी जो आप लोग दिमाग में बैठा करके बैठे थे कि नहीं करना है कि करना है, तो आप लोग तैयारी करना शुरू कर दो। मैं चाहता हूं कि जितने भी लोग यहाँ पर, जितने भी मैं वीडियोज़ आपको देता हूँ, प्लीज़ आप लोग देखा करो, चैनल पर आकर के उसको शेयर किया करो अपने दोस्तों के साथ जो फर्स्ट ईयर में है उनके लिए तो और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो भी जो इस वीडियो को देखा करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को फैलाते रहें कि लोग जो है क्लास पर आकर, चैनल पर आकर के जो फ्री तैयारी बिल्कुल आपकी चल रही है वो आपकी चलती रहे, क्रियान्वित होती रहे। अब हम लोग बात करेंगे भाई इसके बारे में। काफ़ी लोग इसके बारे में बार बार सवाल पूछ रहे हैं, सर Answer Key, result, counselling, classes, subject, तो मैं आपको हमेशा अपडेट देता रहता हूँ और फिर से एक अपडेट मैं यहाँ पर दे देता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर Answer Key की बात करते हैं तो देखिए Answer Key जो है आपका, काफ़ी लोग तो ये कह रहे थे सर Answer Key कैसे आएगा, पेपर तो जमा हो जाता है। अरे भाई जो लोग ये सोच रहे हो ये समझो कि आपके आपके पास एक आंसर का बुक मिलता है, आपने एक आंसर सीट रखी हुई जिसमें कार्बन कॉपी वाला होता है, वहाँ से Answer Key मिलाया जाता है और जब Answer Key आएगी तो आपका रोल मतलब आपके जो पेपर पे जो कोड पड़ा होता है कोड के हिसाब से Answer Key आता है, तो आप लोग उससे मिला सकते हो। और ये आपका जो है फिफ्टीन अगस्त से लेकर के बीस अगस्त के बीच में आपका कन्फर्म है आ जाएगा। तो आप लोग यहाँ से बहुत ज़्यादा ज़्यादा अगर लेट होगा तो पच्चीस अगस्त उसके पहले पहले आपका आ जाएगा, क्योंकि Result जो है आपका फिक्स हो चुका है फाइव सितंबर, फाइव सितंबर तक आपका जो है Result आ जाएगा। counselling जो है आपका अट्ठारह से बीस अगस्त के सितंबर के आसपास जो है आपकी counselling स्टार्ट होगी, ये बिल्कुल एग्जैक्ट डेट है। क्लासेज जो है आपकी स्टार्ट होगी अक्टूबर, मिड अक्टूबर से आपकी जो क्लासेज है स्टार्ट हो जाएगी। सब्जेक्ट की अगर हम लोग बात करते हैं तो भैया जो सब्जेक्ट है टोटल पहले साल में पाँच सब्जेक्ट आते हैं, जिसमें से तीन सब्जेक्ट सभी के कॉमन होते हैं, दो सब्जेक्ट आपको चूज करने पड़ते हैं। वो अपने कॉलेज में आप लोग जा कर के अपने जो आपने बीएससी में, बीए में, कॉमर्स में जो लास्ट ईयर में जो सब्जेक्ट लिए थे उसके हिसाब से ये दो सब्जेक्ट होते हैं, तो आप लोग इसको चूज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सब्जेक्ट हो गया। इसके अलावा बहुत सारे लोग यहाँ पर पूछ रहे थे कि सर counselling की पूरी डिटेल बता दीजिए, तो अगर आप लोग को चाहिए सर counselling के बारे में पूरी डिटेल आपको शेयर करूँ कि कैसे होगी counselling, क्या-क्या चीज़ें आपको डॉक्यूमेंट चाहिए, तो इसके ऊपर वीडियोस आने वाले हैं। बस आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करो जी सर वीडियो लेकर के आइए, और एक और चीज़ कमेंट करो कि जी सर TET और CTET की तैयारी आप लोग करेंगे, आप करवाते रहिए। एक थोड़ा सा मुझे भी मोटिवेशन दो, अगर आप लोग देखोगे ही नहीं तो मैं क्यों तैयारी करवाऊँगा। जब भाई मैं पढ़ाने वाले लड़के, पढ़ने वाले लड़के ही नहीं होंगे तो मैं तैयारी कहाँ से कराऊँगा। तो अगर आप लोग पढ़ना चाहते हो तो ही मैं तैयारी करवाऊँ ना, नहीं तो फिर मैं भी आप लोग की तरह बैठ जाऊँ। मुझे कोई बहुत ज़्यादा यहाँ से कमाई नहीं हो जा रही है कि मैं बहुत ज़्यादा पैसे छाप रहा हूँ यहाँ पर बैठ करके, अगर हज़ार लोग भी देख रहे हैं, समझ में आ रहा है ना। तो अगर आप लोग पढ़ोगे तो मैं आपको आगे तैयारी कराऊँगा। कुछ तो होना चाहिए ना कि मतलब आप लोग पढ़ रहे हो, चलो एक मोटिवेशन मिल रहा है, कमाई नहीं हो रही, एटलीस्ट आप लोग को नॉलेज तो मिल रहा है ना, तो एटलीस्ट आप लोग पढ़ते रहो, क्लास को लेते रहो। तो बस ये छोटी सी चीज़ें आप सभी के साथ शेयर करनी थी। वीडियो कैसा लगा तो I hope आप लोग कमेंट करके ज़रूर बता दोगे और शेयर तो ज़रूर करोगे और क्लासेस लोगे, मुझे आप सबके ऊपर भरोसा है क्योंकि अभी तक आपने साथ दिया है तो आप लोग आगे भी साथ दोगे। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपके लिए अभी तक जितना भी मैंने आपके लिए किया है, अगर आप लोग थोड़ा सा भी सोचेंगे तो आप लोग आगे जो है क्लासेस लेते रहेंगे। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।